पिछली दो कड़ियों में मैंने आप सभी के साथ नीना मैनी के केस का ज़िक्र किया है, जिनका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। नीना मैनी ने डॉक्टर ब्रायन विज के सामूहिक सेशन को अटेंड किया था और बाद में अपने एक्सपीरियंस को एक ख़त के माध्यम से डॉक्टर विज के साथ शेयर किया था। अब एक चीज़ और थी, आ, नीना मैनी ने कुछ और भी जन्मों के दृश्य देखे थे और उन्होंने देखा था कि वो वहाँ से कुछ डर हैं, कुछ दर्द हैं और कुछ डर हैं जिनको लेकर इस बर्थ में आई हैं। अब चलिए ये तो समझ आ गया कि कुछ डर हैं जो पास्ट लाइफ से आए हैं, लेकिन अब क्या किया जाए, अब उन्हें कैसे ज़िंदगी से बाहर निकाला जाए। नीना मैनी के इस एक्सपीरियंस को आगे बढ़ाने से पहले एक बात है जो मुझे याद आती है। ब्रायन विज ने जो मैनी लाइफ मैनी मास्टर ये बुक लिखी थी, इसमें उन्होंने एक बात कही थी कि जो उनको मार्गदर्शकों से संदेश मिले थे उसमें उन्होंने कहा था कि उनके मार्गदर्शक द्वारा उन्हें कहा गया, जो उनके एग्जैक्टली शब्द थे कैथरीन के द्वारा जो कहा गया, उसने कहा, तुम्हारा यह सोचना बिल्कुल सही है कि भौतिक शरीरों में मौजूद आत्माओं के उपचार का सही तरीका यही है कि उनके दिलो दिमाग को भय से मुक्त करा दिया जाए। जब तक डर है तब तक व्यक्ति अपनी ऊर्जा का विस्तार कर ही नहीं पाता। ये शब्द मैं आपको एग्जैक्टली मार्गदर्शक के बता रही हूँ, बिना एक भी शब्द के साथ हेर फेर किए। आगे मार्गदर्शक ने कहा कि डर ऊर्जा को सिकोड़ देता है और लोगों को उस उद्देश्य की प्राप्ति नहीं करने देता जिसके लिए उन्होंने ये भौतिक शरीर धारण किया है। ऊर्जा, सब कुछ तो ऊर्जा है, पर इस ऊर्जा का जो अधिकांश भाग है वो बेकार ही तो जा रहा है, वो व्यर्थ जा रहा है। कभी किसी ने उससे उसका इस्तेमाल किया ही नहीं। पर्वत के अंदर सब कुछ एकदम शांत रहता है, उसका केंद्र एकदम स्थिर होता है, पर पर्वत की जो ऊपरी सतह है उस पर हमेशा हलचल भरी रहती है। इसी तरह से इंसान की आंखें बस ऊपर ऊपर देख पाती हैं। तुम्हें गहरे उतरना होगा, तुम्हें अपने डरों से पार पाना होगा, यही तुम्हारा सबसे बड़ा शस्त्र साबित होगा। ये जो लाइंस मैंने अभी आपको बताई हैं, ये एग्जैक्टली कैथरीन के मुंह से निकले हुए लफ्ज़ हैं, जो एक तरह से मार्गदर्शक के द्वारा डॉक्टर विज के लिए संदेश है। क्योंकि डॉक्टर विज किस पाथ पे चल रहे थे, उनकी समझ में कुछ आ रहा था, वो सही ट्रैक पे थे, उनको समझ आ रहा था कि जो कुछ भी अब जैसे पास्ट से भी कुछ कैरी फॉरवर्ड हो रहा है अगर आपकी इस लाइफ में, तो क्यों हो रहा है? ध्यान दीजिए, जो इतने सारे पुनर्जन्म के केस आप देखते हैं, सुनते हैं, अखबारों में पढ़ते हैं, थोड़ा उन सब पर एक नज़र डालिए। आप सब पे ना एक चीज़ बड़ी डीपली नोट, नोटिस करेंगे। आप नोटिस करेंगे कि सब के सब जिनको भी अपना रीबर्थ याद है, किसी ना किसी डर की वजह से याद है। कुछ हुआ है, कुछ एक्सीडेंट हुआ है, मर्डर हुआ है, कुछ किसी अपने ने दगा दिया है, कुछ डर ज़रूर है, तभी उनको अपना पास्ट बर्थ याद है। या तो मोह है, मोह भी है, लेकिन मोह वाली चीज़ भी कम है, डर वाली चीज़ ज़्यादा है। तो डॉक्टर ब्रायन विस की जो ये उनका दिमाग जिस दिशा में जा रहा था कि अगर लोगों को हील करना है तो सबसे सही तरीका क्या है कि उनके डरों को ख़त्म किया जाए, रूबरू करा जाए उनके डरों को। वो एक कहावत है ना, कहते हैं कि डर के आगे जीत है। तो डर के आगे जीत कैसी है? डर के आगे जीत ऐसी है कि जब आप आमने सामने आँख में आँख मिला के खड़े होते हैं ना अपने डर के, तो डर अपने आप छोटा होकर गायब हो जाता है, क्योंकि वो आपकी इग्नोरेंस से ही बढ़ रहा था। जैसे कुछ लोग स्काई ड्राइविंग करते हैं, जैसे आप भी कभी किसी वाटर पार्क में जाएंगे तो कोई कभी कोई बहुत खतरनाक सा झूला होता है, तो आप पहली बार डरेंगे, बहुत डरेंगे। हिम्मत करके अगर आपने एक बार आप उस झूले पर चढ़ जाते हैं, दो बार चढ़ जाते हैं, उसके बाद तीसरी बार आपको डर लगेगा ही नहीं। फिर तो आप देखो देखो मैं कितनी ईजिली जा रहा हूँ कह के लोगों को भी एनकरेज कर रहे होंगे कि देखो ईजी है इस पे चढ़ना। लेकिन पहले दो बार आपने उस डर का आमना सामना किया है, उसकी आंख से आंख मिलाई है, तब तीसरी बार आपके लिए इजी हुआ है। इसी तरह से ये मार्गदर्शक के संदेश हैं कि डर का आमना सामना करना है और सिर्फ आमना सामना नहीं करना। अच्छा, पहले तो ये डर कैरी फॉरवर्ड ही क्यों हो? अगर हम जिस बर्थ में ये डर शुरू हो रहे हैं, आज आज आप इस जन्म में हैं, इस जन्म में भी कुछ एक डर हो सकता है, सिचुएशंस, घटनाएं ऐसी घटी हों कि उनसे क्रिएट हुए हों, अगर वहीं पर हम उन्हें सुलझा के वहीं पर उन्हें ख़त्म कर दें तो फिर वो कैरी फॉरवर्ड होंगे ही क्यों? अब जैसा कि हम नीना मैनी के केस का जिक्र कर रहे थे, तो नीना ने बहुत ही थोड़े अलग अंदाज में बात उन्होंने यही कही है, थोड़े अलग अंदाज में कही है, अर्थपूर्ण तरीके से उन्होंने अपनी बात को रखा। उन्होंने कहा कि हम सब एक दूसरे से कनेक्टेड हैं और हमें जोड़ने वाला जो बंधन है वो भौतिक नहीं है, वो आध्यात्मिक है। क्यों? क्योंकि हम ये हार्ड मांस खून तो है ही नहीं, हम आत्माएं हैं। भौतिक शरीर तो हमारा एक ऊपरी कपड़े जैसा ही है ना। जो हमारा वास्तविक स्वरूप है वो तो ऊर्जा के कण हैं, तरंगे हैं जिनसे वो बना है, रक्त और हड्डियां तो नहीं है ना। यही वजह है कि हम जो भी सोचते हैं, जैसी भी भावनाएं रखते हैं, वैसी ही ऊर्जा की तरंगें हमसे बाहर निकलती हैं और इस संपूर्ण ब्रह्मांड में फैल जाती हैं।
और फिर जब उसका असर पड़ता है, वो सिर्फ किसी एक मनुष्य पे नहीं पड़ता, पूरी प्रकृति पर पड़ता है। सामूहिक भविष्य निर्धारण हो जाता है। अब चलिए इस बात को थोड़ा सा अलग तरीके से समझते हैं। जैसे कि हम देखते हैं, ये सवाल भी कई बार आता है कि बाढ़ आती है, भूचाल आता है, अनेकों कई कई हज़ार लोग उसमें तबाह हो जाते हैं, तो क्या उन सब का भविष्य एक ही था? तो हाँ, उन सब के ऊपर सामूहिक नियति का प्रभाव पड़ा। वो क्योंकि डर, गुस्सा, नफरत, ये जो भावनाएँ हैं, उन्होंने उस चीज़ को उपजा तो दिया, सृष्टि में वो तरंगे चली तो गई, वो अकाल, बाढ़, भूचाल जो कुछ था वो क्रिएट तो हो गया, लेकिन अब इतने सारे लोगों पर जो उसका असर पड़ा है वो अलग-अलग पड़ा है। और वो किस आधार पर पड़ा है? वो उनकी कुछ जो व्यक्तिगत, जो उनकी भावनाएँ, व्यक्तिगत ऊर्जा, क्योंकि जैसी ऊर्जा उन्होंने क्रिएट करी उसी तरह की ऊर्जा को तो उन्होंने अट्रैक्ट किया ना, तो सबके ऊपर असर अलग-अलग पड़ा। किसी की मृत्यु हो गई, कोई घायल हो गया और कोई बिल्कुल बच के सही सलामत वापस आ गया। ऐसा इसलिए हुआ कि पहले जो सामूहिक रूप से ऊर्जा क्रिएट की गई है, एक का असर दूसरे पर पड़ता है। अभी अभी हम इस चीज़ को समझ रहे हैं कि एक हम सब आत्माएँ हैं, तो एक आत्मा जिस तरह के भाव क्रिएट करती है उसका असर दूसरे पर पड़ता है, तीसरे पर पड़ता है, इस पूरी सृष्टि पर पड़ता है। तो वो जो कलेक्टिव ऊर्जा है उसने असर डाला प्रकृति पर, उसके बाद व्यक्तियों पर असर पड़ा, लेकिन व्यक्तियों पर जो असर पड़ा वो उनके अलग-अलग जो उनकी ऊर्जा की तरंगे हैं उसके अनुसार पड़ा। और मैं एक चीज़ और महसूस करती हूँ कि हमारे जो 50-60% जो डर हैं वो तो कभी घटित होते ही नहीं हैं, वो सिर्फ हमारे मन की उपज होते हैं और कभी उन वो सत्य में परिवर्तित होते ही नहीं हैं। हमने ही एक इल्यूजन क्रिएट किया हुआ है और उसकी वजह से हम डर क्रिएट कर रहे हैं जो हकीकत में है ही नहीं। तो अब आप खुद चेक कीजिए कि आपका डर किस कैटेगरी में आता है। ये पास्ट बर्थ से आया हुआ है, ये इस बर्थ की किसी घटना से जुड़ा हुआ है, या ये सिर्फ एक इल्यूजन है। लेकिन चाहे वो इन तीनों में से कुछ भी हो, ये आपकी ऊर्जा को निखरने से रोक रहा है, उसको सिकोड़ रहा है, उसको ग्रो नहीं करने दे रहा, आपको आगे नहीं बढ़ने दे रहा। इसलिए चाहे डर कोई सा भी हो, उसकी आंख में आंख डालकर उसको जड़ से सुलझाकर साइड में करना बहुत ज़रूरी है। अब ये जो पास्ट लाइफ रिग्रेशन हुआ, इसमें नीना मैनी ने बहुत सारे दृश्य देखे। उन्होंने एक दृश्य में देखा कि वो एक जेल में है और वो कैदी, उसने अपराध किए हैं और वो अपने अपराधों से ही डरा हुआ है, खुद पर ही उसे गुस्सा है, खुद पर ही उसे कि उसने इन अपराधों को अंजाम दिया।
और एक दृश्य में वो देखती हैं कि उनकी एक संतान है जो भुखमरी का शिकार है, वो भी भुखमरी का शिकार है। उनको भी पता है कि ये जो भुखमरी की हालात है इसमें हम दोनों की मृत्यु हो जाएगी। तो उनको अपनी संतान को खोने का डर लग रहा है क्योंकि वो मृत्यु के करीब पहुंचती जा रही है भुखमरी की वजह से। तो ये सारे दृश्य नीना मैनी ने उस सेशन में देखे। आगे नीना मैनी ने एक लाइन बोली, उन्होंने कहा कि जो भी दर्द है वो डर और गलत फहमियों की वजह से है, खुद डरने या दूसरों को डराने के लिए डर का कारण बनने की वजह से है। दूसरों को डराने, इस बात पर ज़रा गौर कीजिएगा, दूसरों को डराने यानी कि अब आप खुद ही सोच लीजिए, अपना मूल्यांकन खुद ही कर लीजिए, अपनी बातों से आप करते क्या हैं, सामने वाले का डर निकालते हैं या सामने वाले के अंदर डर घुसाते हैं? जो भी करते हैं वही रिटर्न मिलेगा आपको। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने आप सभी के साथ अपने second channel path of happiness का और नीना मैनी के केस की दोनों कड़ियों का लिंक शेयर किया है। अगर आप मृत्यु के बाद की दुनिया के संबंध में जो सत्य तथ्यों पर आधारित है उसके आधार पर जानकारी चाहते हैं तो कृपया मेरे second channel path of happiness पर ज़रूर विजिट कीजिए। आप सभी पर परमात्मा सौंदर्य, प्रेम और आनंद सदैव बरसता रहे। आप सभी दिव्य परम धाम में स्थान प्राप्त करें। पिछली दो कड़ियों में।